सो हेलो एवरीवन, आज हम फिर से world geography का इम्पोर्टेंट चैप्टर जो रहेगा अक्षांश एवं देशांतर। तो इस टॉपिक से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अभी तक पूछे जा चुके हैं और जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सभी को इस वीडियो में मैंने कवर किया है। अगर आपकी एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो इसी वीडियो में से आपको देखने को मिलेगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन रहेगा, भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी क्या कहलाती है? तो भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी भी दिए गए स्थान की जो कोणीय दूरी कहलाती है उसे बोलते हैं अक्षांश। ठीक है, तो इसे याद रखिएगा, पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा बृहत वृत्त मतलब कि ग्रिड सर्कल का उदाहरण है? तो ग्रिड सर्कल का जो एग्जाम्पल हो जाएगा वो हो जाएगा भूमध्य रेखा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, Tropic of cancer, ठीक है, निम्न में से क्या है? तो Tropic of cancer किसे जानते हैं? तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को हम बोलते हैं Tropic of cancer. और ये आईएमपी क्वेश्चन लगा लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, नेक्स्ट सवाल है, ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? तो ध्रुवों की तरफ जाने पर जो अक्षांश रेखाएं हैं उसके व्यास की जो आकृति होगी वो होगी घटते क्रम में। ठीक है, तो यह घटता है, यहाँ पर सही आंसर है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा की तरह मिलती रहे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर सही मिलान आपको करना है दोस्तों। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, भूमध्य रेखा किससे संबंधित है? तो जीरो डिग्री से संबंधित है, आपको पता होगा। कर्क रेखा की बात करूँ तो ये कितने डिग्री का कोण बनाती है? तो कर्क रेखा संबंधित है साढ़े तेईस डिग्री उत्तर से। ठीक है, मकर रेखा की अगर मैं बात करूं तो ये किससे संबंधित है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण से। आर्कटिक वृत्त की मैं बात करूं तो ये कितने साढ़े छाछठ डिग्री उत्तर से रिलेटेड रहेगा और आर्कटिक वृत्त जो है साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिण से रिलेटेड रहेगा। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो बी दिया है यहाँ पर सही मिलान है। ठीक है, देख लेना आप एक बार। चलिए बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। धरातल पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी निम्न में से किसके बराबर होती है? तो धरातल पर जो एक डिग्री अक्षांश की दूरी है ये बराबर होती है 111 किलोमीटर के।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमध्य रेखा के अतिरिक्त कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है? आईएमपी लगा लीजिए, काफ़ी एग्जाम में ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है? तो याद रखिएगा इनमें से कोई नहीं, इसका सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। मकर रेखा अथवा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश वृत्त निम्नलिखित में से कहाँ से होकर गुजरती है? तो कहाँ से होकर गुजरती है? तो ये गुजरती है मालागासी से होकर, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है क्या कहलाती है? तो उसे बोलते हैं भूमध्य रेखा। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। अगला सवाल देखते हैं, टेन नंबर क्वेश्चन है, अक्षांश भूपृष्ठ पर भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण एक बिंदु की कोणीय दूरी है जो है, तो जो किससे मापी जाती है? तो ये मापी जाती है भूमध्य रेखा से। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन नंबर, दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है वह क्या कहलाती है? तो आपसे पूछा है दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है क्या कहलाती है? तो समकोण पर प्रतिच्छेद करने वाली जो रेखा है वो देशांतर कहलाती है। Next question, question number twelve है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को हम जानते हैं गोरे के नाम से। किसके नाम से? गोरे के नाम से। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल, एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समय अंतराल होता है? तो कितना समय अंतराल होता है? चार मिनट इसका सही आंसर होगा, चार मिनट का समय अंतराल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन व रात की अवधि समान होती है। तो दिन और रात की जो अवधि समान होती है किस पर? भूमध्य रेखा पर, जो कि जीरो डिग्री का एंगल बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पृथ्वी पर सबसे उच्चतम तापक्रम रिकॉर्ड किए जाते हैं। तो सबसे उच्चतम जो तापक्रम रिकॉर्ड किए जाते हैं वो किए जाते हैं भूमध्य रेखा पर ही। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन आपको बताना है। तो देखते हैं, देशांतर रेखाओं की कुल संख्या 180 है। तो दोस्तों ये यहाँ पर असत्य कथन हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो दिया है ये यहाँ पर असत्य है, बाकी ये तीनों यहाँ पर सत्य हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? आपको फिर से असत्य कथन चुनना है। तो विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी में आंशिक रूप से वृद्धि होती है, ये तो यहाँ पर सही हो जाएगा। किसी भी स्थान की प्रधान या उत्तर से कोणीय दूरी को उस स्थान का अक्षांश कहा जाता है। तो दोस्तों ये यहाँ पर असत्य कथन है, तो ऑप्शन नंबर जो बी हमारा दिया है ये यहाँ पर असत्य हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर क्वेश्चन है, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग कितनी होती है? तो यह दूरी होती है 111 किलोमीटर। आपको पहले ही क्वेश्चन में शायद करवाया भी था, तो याद रखिएगा दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग कितनी होती है? 111 किलोमीटर। नेक्स्ट सवाल, एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होगी? तो एक डिग्री देशांतर की जो सर्वाधिक दूरी होगी ये होगी विषुवत रेखा पर, तो विषुवत रेखा याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? तो कुल अक्षांशों की जो संख्या है वो होगी 180। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 21 नंबर क्वेश्चन, देशांतर की संख्या कितनी होती है? तो देशांतर की जो टोटल संख्या होगी वो होगी 360। तो अक्षांश की संख्या अगर पूछे तो 180 और देशांतर की अगर संख्या पूछे तो 360, दोनों को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषुवत रेखा के समांतर कल्पित रेखाएं क्या कहलाती है? तो विषुवत रेखा के समांतर कल्पित रेखाएं जो कहलाएगी वो कहलाएगी अक्षांश रेखाएं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिए। तो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को हम बोलते हैं देशांतर रेखा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 24 नंबर क्वेश्चन, प्रधान, ठीक है, 24 नंबर क्वेश्चन हमारा, प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? तो प्रधान मध्याह्न जो रेखा है वो गुजरती है ग्रीनविच लाइन से, इससे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है, तो ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य क्या हो जाएगा? जीरो डिग्री देशांतर, और ये भी हाल ही में एसएससी के एग्जाम में पूछा गया था, एसएससी सीएचएसएल के एग्जाम में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकर रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं जाती है? तो मकर रेखा किस देश से होकर नहीं जाती ये आपसे पूछा है, तो फिलीपींस से होकर नहीं जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? तो आपसे पूछा है पृथ्वी जो है एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है, तो पंद्रह डिग्री घूम लेती है। ठीक है, पंद्रह डिग्री देशांतर घूम लेती है पृथ्वी एक घंटे में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 28 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं।
दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश है, तो दक्षिणी ध्रुव का जो अक्षांश होगा वो होगा 90 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन देशों के समूह से भूमध्य रेखा गुजरती है? तो किन देशों के समूह से भूमध्य रेखा गुजरती है? तो ये गुजरती है कोलंबिया, केन्या एवं इंडोनेशिया से। तो तीनों कंट्रीज से गुजरती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल थर्टी नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर आपको गलत मिलान बताना है कि चार ऑप्शन में से कौन से गलत मिलान है। तो कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ये तो यहाँ पर सही आंसर होगा। मकर रेखा साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश दोस्तों यहाँ यहाँ पर असत्य है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जीरो डिग्री रेखांश, ये भी यहाँ पर दोस्तों गलत है, ठीक है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा 180 डिग्री होता है, ठीक है। और दक्षिणी ध्रुव वृत्त की बात करूँ तो साढ़े छाछठ दक्षिणी अक्षांश, तो ये भी यहाँ पर सही है। मतलब आपको गलत चुनना था तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा, दो और तीन। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, देशांतर दूरी एक घंटे के समय अंतराल के बराबर होती है। तो देशांतरीय दूरी एक घंटे के समय अंतराल के बराबर होती है, तो कितने डिग्री के बराबर होती है? पंद्रह डिग्री के बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? वेरी इंपॉर्टेंट सवाल। तो कर्क रेखा जो है ये नेपाल से होकर नहीं गुजरती है, बाकी इन तीनों स्टेट कंट्रीज से होकर गुजरती है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, उत्तरी गोलार्ध में भू धरातल अधिकतम है, तो कहाँ पर भू धरातल सबसे ज़्यादा है? तो थर्टी डिग्री नॉर्थ से फोर्टी डिग्री नॉर्थ में, तो इसे याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, मानचित्र पर स्थित अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आपको सत्य कथन यहाँ पर चुनना है, सही को कथन चुनना है आपको। तो दोनों समांतर रेखाएं, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा। दोनों एक दूसरे को लंबवत काटती है, तो ये यहाँ पर सही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, जो कि सत्य कथन है। अगला सवाल है, यहाँ पर दिन रात एक समान होते हैं, तो कहाँ पर दिन रात एक समान होते हैं? तो भूमध्य रेखा पर एक समान होते हैं दिन और रात। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, निम्नलिखित नगरों में से कौन सा एक भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट माना जाता है सिंगापुर सिटी। ये भी काफ़ी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इग्नोर मत कीजिएगा। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित देशों पर विचार करना है आपको। तो ऑस्ट्रेलिया, नामीबिया, ब्राज़ील और चिली। तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन से मकर रेखा से होकर गुजरते हैं। तो चार ऑप्शन में से कौन कौन से जो देश हैं मकर रेखा से होकर गुजरते हैं?
तो ये चारों जो देश है दोस्तों, चारों मकर रेखा से होकर गुजरते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो दिया है एक दो तीन चार, यहाँ पर सही आंसर होगा। Next question thirty eight number question, भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है। तो किस देश से होकर नहीं गुजरती है भूमध्य रेखा? तो मेक्सिको से होकर नहीं गुजरती है, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानचित्र व ग्लोब पर पाई जाने वाली प्रतिच्छेद रेखाओं को क्या कहते हैं? तो ग्लोब पर पाई जाने वाली प्रतिच्छेद रेखाओं को हम बोलते हैं भौगोलिक रेखा जाल। क्या बोलते हैं? भौगोलिक रेखा जाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, 49 डिग्री नॉर्थ अक्षांश किस किस के बीच सीमांकन करता है? तो किसके किसके बीच करता है? तो अमेरिका और कनाडा के बीच। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर होगा, अमेरिका और कनाडा। तो दोस्तों उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे और यही आशा करता हूँ कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे और ज़रूर वीडियो को लाइक करोगे। दोस्तों अगर इस वीडियो इस टॉपिक से अगर क्वेश्चन आता है तो यकीन मानो इसी वीडियो से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, ठीक है। और आपको बता दूं कि मैंने Indian geography, polity, economics, science सभी को complete chapter wise, topic wise, MCQ के रूप में, ऑब्जेक्टिव के रूप में कवर किया है। अगर उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर या ऊपर दिए गए आई लिंक पर जाकर ज़रूर देखिएगा, काफ़ी हेल्प होगी आपकी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.